हाई वीडियो में आपको बताऊंगे एक ऐसी नायमेडी जिसके इस्तेमाल से आप दूट से निकरती हुए तचा पासकते हैं और अपनी खूपसूरती को और भी जादा बढ़ा सकते हैं आगे बढ़ने से पहले ही सबस्क्राइब करें मेरा चानल और बेल के आइकन को प्रेस कर दें मेरे सारे नए वीडियो सबसे पहले देखने के लिए दोस्तो आप एक खाली पाउल ले लिजिए और इसमें आपको मिलानी है कुछ आसान से चीज़ें जो कि आपके घर बे आपको मिल जाएगी तो यहाँ पे हम सबसे पहले इस्तिमाल कर रहे हैं आटे का दोस्तों यहाँ पे हम ले रहे हैं दो चमच आटा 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 ले लेना है इसे आप इस पाउल में डाल दीजिए इसके बाद फ्रेंड्स हमें इस्तिमाल करना है मिल्क पाउडर का Milk powder आपको easily किसी भी बेकरी पे मिल जाएगा या आपको किराने की दुकान भी मिल जाएगा तो इसमें 2 चमच milk powder एड़ कर दीजिए Milk powder डालने के बाद आपको इसमें डालनी है तीसर चीज वो है दही यहाँ पे हम ले रहे हैं एक चमच दही तो एक चमच दही आप इसमें मिला लीजिए इसके बाद आप इसे mix कर लें फोड़ा सा mix करने के बाद आपको इसमें डालनी है कुछ बूंदे गुलाब जल की आपको लीनी है गुलाब जल की कुछ बूंदे ताकि यह पेस्ट अच्छे से बन जाए हमारे पेस्ट तयार हो चुका है अब इसे हमें लगाना है अपने चहरे पे पेस्ट को आप अपनी उमली की मतब से अपने चहरे पे लगा लीजिए आप चाहें तो ब्रिश का इस्तिमाल भी कर सकते हैं जिससे आप यह पेस्ट अपने चहरे पे लगा सकें दोस्तो आर्टे में मौझूद विटामिन E और कॉलेजन हमारी तवचा को निखारने का काम करता है इसे के साथ दही के अंदर मौझूद एंटिबाइटिक प्रॉपर्टी एंटिबैक्टेर प्रॉपर्टी हमारे तवचा को निखारते हैं आपको यह पेस्ट अपने चाहरे पर लगाना है हलकी हलकी सी मसाज करते हुए और इसे आप अपने अंडर आइक एरिया में नाक के पास अच्छे से लगाएं ताकि वहां पे मौझूद गंदगी साफ हो सके इसे लगाने के बाद आप इसे 10 मिनित तक सूखने के लिए अपने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को प्रेस कर दे हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूले थैंक्स वॉचिंग बबाई